पूछ क्या रहा है कि सांत जल में नाविक की चाल क्या है माल लेते हैं इसको सांत जल में नाविक की चाल कितनी है एक्स ठीक और धारा भी साथ में सामिल है ना धारा सामिल है धारा को भूल तो सकते नहीं तो धारा की चाल मालने हम क्या है वाई ठीक अब अनुदिस जा रहा ह तो कितना टाइम लग रहा है उसको 12 किलोमेटर जाने में 48 मिनट का समय लेगा ठीक चाल बराबर क्या होता है दूरी बटे समय सही जबाब दिये और चाल धारा की दिसा में चाल क्या होती है में सा जुड़ जाती है कि एकस प्लस बॉस बराबर कितना होगा दूरी बठें चाल रहा है और समय कितना ले रहे हैं 48 मिनट मिनट को घंडा बनाइएन साठ बनाईवाग देंगे 60 ओर चला गया ह manufacturers कि अजिए और कि चार से में टोंसद रहbnावर. हुए कि यक बापस आता है तो बापस आ रहा तो धारा की अनुदिस तो बापस आए र!! जाहिर सी बात है बेप्रीत दिशा में वापस आएगा तो डिक्रीत झाल एक एससी होती है घट जाती है 1 आउ ज्यादा नहीं होगी ना कि चाल तो क्या होगा धारा बहा ले जाएगी उसको अपनी तरफ एकस माइनस वाई बरावर क्या हो गया चाल बरावर होता है हमेशा क्या दूरी बटे समय दूरी तो वही है दूरी तो बारा ही किलोमेटर है ना कि लोटता समय दूरी बढ़ तो दूरी 12 किलोमेटर और समय कितना लग रहा एक घंटा 20 मिनट एक घंटे को तो एक घंटा लिख लेजे आप 20 मिनट को आप 20 बटे 1020 लिख लेंगे तो ज्यादा बेस्ता रहेगा थिक बेस्तर क्यों रहेगा क्योंकि वह मिनट मेनीड चाहिए ना हम तो पूरा घंटा चाहिए तो 20 तियां 60, ठीक, तो कितना हो गया, 3 एकम 3 और 1, 4 बटे 3, 4 बटे 3 हो गया, तो X-Y बराबर 12, बटे 4 बटे 3, तो 3 उबर चला जाएगा, ठीक, 4, 12, 3, तो X-Y बराबर 9, X-Y बराबर क्या हो गया, 9, अब 4 किसकी निकालनी है, ना भी की चाल निकालनी है, ध्यान रहे, तो ये समीकरण आपका 2 है, और ये समीकरण 1 था, फिक, जो 15 आया था, X-Y बराबर 15 आया था ना दोनों को जोड़ दें अगर तो Y से Y कट गया, कितना आ गया, 2X आ गया, हाँ, और 15 और 9 कितना हो गया, 15 नों कितना हो ता, 24, तो एक सब्रावर कितना हो गया बारा बारा और बारा किसमें दिया है ऑप्शन ए में तो ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो गया प्रसंद संख्याइटी सेवन का